Study with Veena Rana YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ ज्ञानपीठ पुरस्कार के नोट्स। इससे पहले मैंने साहित्य अकादमी पुरस्कार के नोट्स भी शेयर कर रखे हैं, तो दोस्तों मेरे चैनल में जाके आप वो पढ़ सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो जानते हैं आखिर ज्ञानपीठ पुरस्कार है क्या। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय साहित्य में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, सबसे बड़ा पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार। ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत में धनराशि एक लाख थी, जो वर्तमान में ग्यारह लाख हो गई। दोस्तों, जब ये ज्ञानपीठ पुरस्कार शुरू हुआ उस टाइम सिर्फ एक लाख दी जाती थी पुरस्कार में, और अब कितनी हो गई, ग्यारह लाख। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार की धनराशि कितनी है, तो वो है ग्यारह लाख वर्तमान समय में। इसकी स्थापना हुई बाईस मई उन्नीस सौ इकसठ में श्री साहू शांति प्रसाद जैन के पचासवें जन्मदिन के अवसर पर। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किसके जन्मदिन के अवसर पर दिया जाता है, तो वो श्री साहू शांति प्रसाद जैन। दोस्तों, आपने ज्ञानपीठ पुरस्कार तो सुना होगा, लेकिन उसके बारे में कभी पढ़ा नहीं होगा कि किसकी स्थापना जन्मदिन के अवसर पर दिया जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो ये याद रखना कि श्री साहू शांति प्रसाद जैन, ठीक है। फिर है पुरस्कार में क्या दिया जाता है, पुरस्कार में दिया जाता है वाग देवी की कांस्य प्रतिमा, मतलब सरस्वती देवी का जो वाग्देवी रूप है वो कांस्य प्रतिमा व ग्यारह लाख की धनराशि प्लस प्रशस्ति पत्र, ठीक है। और ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है भारतीय मानक भाषा है जो बाईस भाषा प्लस अंग्रेजी भाषा। अंग्रेजी क्यों अलग है, क्योंकि अंग्रेजी हमारी बाईस भाषाओं में सम्मिलित नहीं है, इसीलिए बाईस भाषा व अंग्रेजी को भी दिया जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार। फिर प्रथम जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वो मिला है जी शंकर कुरूप को, उनकी रचना ओडा कुलज के लिए, जो कि थी मलयालम भाषा। और जो प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वो उन्नीस सौ पैंसठ, ठीक है। ये स्टेटिक जी के का क्वेश्चन भी हो सकता है कि प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार का मिला तो उन्नीस सौ पैंसठ किसको मिला, जी शंकर कुरूप को। किस रचना पे मिला, ओडा कुलज पे, ठीक है। फर्स्ट ज्ञानपीठ पुरस्कार था ये। फिर जो हिंदी में मिला है प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार वो मिला है सुमित्रा नंदन पंत जी को, उनकी रचना चिदम्बरा के लिए, और उसका जो सन था उन्नीस सौ अड़सठ। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि उन्नीस सौ अड़सठ ईयर भी पूछ लेता है कभी-कभी आयोग, फिर रचना भी पूछ लेता है किस रचना पे मिला और किसको मिला, तो सुमित्रा नंदन पंत जी को मिला हिंदी में प्रथम बार, ठीक है। फिर अंतिम जो मिला है कृष्णा सोबती जी को, हिंदी साहित्य में योगदान के लिए मिला है इन्हें दो हज़ार सत्रह में मिला, ये भी महत्वपूर्ण है, इसका सन भी याद रखना है दो हज़ार सत्रह।
कृष्णा सोबती को, ठीक है। अब देखते हैं प्रमुख लेखक, सन और उनकी रचनाएँ कौन कौन सी है, किस पे मिला ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो हिंदी में सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ जो हमने अभी पढ़ा है सुमित्रा नंदन पंत जी को, उनकी रचना चिदम्बरा के लिए। फिर जो उन्नीस सौ बहत्तर का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वो मिला है रामधारी सिंह दिनकर, उनकी रचना उर्वशी पे। फिर उन्नीस सौ बहत्तर के बाद उन्नीस सौ अठहत्तर को मिला है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी को, उनकी रचना कितनी नाव में कितनी बार। दोस्तों ये रचनाएँ और साहित्यकार बहुत महत्वपूर्ण हैं, इनको याद रखना है क्योंकि ये पूछे जा सकते हैं। हिंदी में अभी तक सिर्फ ग्यारह लोगों को ही ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, तो ये ग्यारह लोगों को हमें याद रखना है। फिर उन्नीस सौ बयासी का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला महादेवी वर्मा को, उनकी रचना यामा के लिए। फिर उन्नीस सौ बयानबे में मिला नरेश मेहता को, नरेश मेहता जी को संपूर्ण साहित्य के लिए मिला, मतलब हिंदी साहित्य में उनका योगदान, जो उन्होंने पूरा योगदान हिंदी साहित्य में दिया तो उसके लिए मिला उन्नीस सौ बयानबे को। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे यहाँ से सन आपने याद रखने हैं, सन आ सकते, पूछे जा सकते कि किस वर्ष मिला। उन्नीस सौ निन्यानवे में मिला निर्मला वर्मा को, संपूर्ण साहित्य पे मिला। फिर 2005 में मिला है कुंवर नारायण जी को, कुंवर नारायण जी को मिला संपूर्ण साहित्य के लिए। फिर 2009 में मिला है अमरकांत जी को, अमरकांत जी के संपूर्ण साहित्य के लिए मिला है ज्ञानपीठ पुरस्कार। और जो 2009 में दूसरे व्यक्ति को मिला वो है श्रीलाल शुक्ल को, संपूर्ण साहित्य के लिए मिला। दोस्तों ये याद रखना है कि हिंदी में ज्ञानपीठ पुरस्कार सन 2000 में दो लोगों को मिला, अमरकांत और श्रीलाल शुक्ल को संपूर्ण साहित्य के लिए, ठीक है। फिर जो 2013 का ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो है केदारनाथ सिंह को, ये मिला है संपूर्ण साहित्य के लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2013 में, ठीक है। और दोस्तों जो 2017 में मिला है ज्ञानपीठ पुरस्कार कृष्णा सोबती जी को, कृष्णा सोबती जी को याद रखना है कि संपूर्ण साहित्य के लिए मिला। और कृष्णा सोबती से दो तीन फैक्ट्स आ सकते हैं पेपर में कि किस वर्ष मिला 2017 में और कौन सा मिला, कौन सा नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार था, तो वो था तिरपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार। दोस्तों ये इसमें दो ही, हिंदी में दो ही लेखिकाओं को मिला, एक है महादेवी वर्मा, फिर कृष्णा सोबती। तो ये याद रखना है महादेवी वर्मा की रचना यामा और कृष्णा सोबती को संपूर्ण साहित्य के लिए मिला। फिर दोस्तों जो ज्ञानपीठ पुरस्कार से महत्वपूर्ण नोट है तो वो मैंने कुछ लिखे हुए हैं। सबसे पहले तो शुरुआत में यह पुरस्कार लेखक को एकल कृति के लिए दिया जाता था। एकल कृति मतलब उनकी एक रचना के लिए दिया जाता था ज्ञानपीठ पुरस्कार। और जो उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी में महादेवी वर्मा को मिला, लेकिन उसके बाद तय किया गया कि पुरस्कार लेखक, ये पुरस्कार जो है लेखक की हिंदी साहित्य में संपूर्ण योगदान के लिए भी दिया जाएगा। मतलब उन्होंने हिंदी साहित्य में अपना कितना योगदान दिया, उसके लिए भी ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाएगा। फिर दोस्तों जो स्टेटिक जीके का भी क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है, आ सकता है, किसी भी पेपर में आ सकता है, वो है वर्ष 2018 का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है अमिताभ घोष जी को। अमिताभ घोष जी को मिला 2018 का, अभी करंट का क्वेश्चन भी है। 2018 का ज्ञानपीठ पुरस्कार अमिताभ घोष को। उनकी जो, उनकी रचना अंग्रेजी भाषा में थी, ठीक है। उनकी भाषा क्या थी? अंग्रेजी। वो हिंदी के लिए नहीं था, ये भी याद रखना। हिंदी में सबसे लास्ट कृष्णा सोबती जी है, 2017 है सन, और जो 2018 का है वो है अमिताभ घोष जी को। उनकी जो भाषा थी वो थी अंग्रेजी में। दोस्तों ये आपने याद रखना है प्रमुख लेखक और उनकी रचनाएं। दोस्तों अगर मेरे नोट्स आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि मैं ऐसे नोट्स आप सबके साथ शेयर कर सकूं। बाय बाय दोस्तों, thank you so much.